बड़ा ही इंटरेस्टिंग और बड़ा ही मजेदार है khatron ke khiladi season बारह। सीजन बारह के जबरदस्त स्टंट हमने तो देखे। रुबीना दिलायक जो हैं वो शाइन होती हैं, pratik sehajpal शाइन होते हैं। वहीं अगर आपने देखा होगा तो सृष्टि झा बहुत ज़्यादा हमें अमेज्ड कर देती हैं जब वो रोप पे चलती हैं। साथ ही साथ जब वो उस पॉइथन को लेकर चलती हैं तब और भी ज़्यादा अमेज कर देती हैं। अब ऐसे में दोस्तों हंसी मजाक के दौरान कुछ तो पक रहा है। स्वागत है आपका चैनल telly khazana में, मैं हूं आपका यारों का यार होस्ट राहुल भोज। भाई जब कभी भी अगर बात करें pratik sehajpal की और pratik sehajpal के रियलिटी शोज की, तो अक्सर ये बात आती है कि भाई प्रतीक का एक लवर बॉय साइड भी इमेज है जो कि हमें अच्छा लगता है। बिग बॉस ओ टी टी में हमने नेहा के साथ देखा था, बिग बॉस पंद्रह में हमने दोस्तों उसे जो है अगेन अलग अलग लोगों के साथ, अकाशा के साथ देखा था। लोगों ने पसंद करी थी जोड़ी, not lover boy, best friend type की, और लोगों ने इस पर क्या जो है स्पेक्यू ये किया था, क्या कहते हैं, सोचा था कि कुछ ना कुछ तो चल रहा है, राइट। अब यहाँ पर Rohit Shetty साहब ने भी बना दी जोड़ी। दोस्तों आपको बताना चाहता हूं कि कल के खतरों के खिलाड़ी में जबरदस्त मजा आ गया देखकर, जब प्रतीक की टांग खींची गई और प्रतीक को, प्रतीक का वो साइड बहुत अच्छा लगता है जब प्रतीक जो है, you know, प्रतीक का नाम किसी के साथ जुड़ता है और प्रतीक के चेहरे पे एक ब्लश आता है। एक्चुअली में Chetna Pande जो हैं वो भी रियलिटी शो करके आ चुकी हैं और यस प्रतीक और वो बहुत ज़्यादा लड़ते थे, राइट। और यहाँ पर वो कहते हैं कि कौन से रियलिटी शो में थे, फिर उसके बाद बातचीत होती है, होती है मैं प्रतीक को जानती हूँ, प्रतीक ऐसा करता था वैसा करता था, बात होती है। उसके बाद निशांत कहता है ठाकुर तो गए हो, और प्रतीक हंसने लग जाता है। प्रतीक के चेहरे पे अलग स्माइल आती है, प्रतीक ब्लश करने लग जाता है और Rohit Shetty साहब कहते हैं कि अरे तुम ब्लश क्यों कर रहे हो यार, मैं तो यहाँ पर नॉर्मल कह रहा हूँ, तुम ब्लश क्यों कर रहे हो। सो बेसिकली दोस्तों ये बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग था। और चेतना और और ये भी है कि रियलिटी शो में जोड़ियां भी बनाने की कोशिश की जाती है, तो हो सकता है कि Rohit Shetty साहब जो हैं चेतना और प्रतीक दोनों को साथ लेकर फिर से चिढ़ाएं, फिर से जो है फन करें, एंटरटेनिंग करें और इंगेजिंग कर दें। आपको क्या है कहना ज़रूर बताइएगा। चलता हूँ। वैसे प्रतीक और चेतना की जोड़ी अच्छी लगती है, मुझे तो अच्छी लगी, आपको कैसी लगी ज़रूर बताना।